हाई एवरिवन स्वागत है आपका अपने अप्लिकेशन साती साथ अपने यूटूब चैनल क्रेजी पोली टेक्निक पे हम उम्मीद करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और अच्छे से पढ़ रहे होंगे तो अभी इस सेशन में हम लोग डी सी ड्राइब में जो एक निया टॉपिक है तृफेज सेंवी के लटर ड्राइब इसको हम लोग पढ़ेंगे जैसे हम लोग सिग्लपेज हाफंवेव कनवर्टर ड्राइब पढ़ें सेमी अलग नहीं है कंस्ट्रक्शन में थोड़ा सा चेंजिंग है काम बस वही है हमारा जो डीसी मोटर है उसको डीसी सप्लाई देते हुए उसको कंट्रोलिंग करने का काम है इसके अलाबा इसका कुछ भी नहीं है अगर आप चाहें तो यहां पर जो कुछ बताएंगे उसको चाहें तो आप बन भी सकते हैं अगर नहीं बनाना चाहें तो आप नहीं भी बना सकते हैं कम में भी आपका काम चल जाएगा तो सबसे पहली बात जो हम बोले वही बात को यहां पर लिखें कि इसको प्योग सिंपली इसलिए होता है कि हम लोग डीसी से प्रेके से कंट्रोल कर सकते कैसे हम करना सिंगल फेज में सिंगल फेज एसी को कर रहे थे यहां पर थी फेज तो थी फेज को थी फेज एसी को डीसी में करवर्ट करके हम लोग मोटर पर कंट्रॉल को प्राप्त करते हैं मोटर के स्पीर को हम लोग चेंज करते हैं वहरी कर आते हैं उस पर कंप्लिटली कंट्र सब्सक्राइब और यहां पर भाइब और यह इसके बीच के भी एब क्योंकि जो परेशन इधर के रोता है वही वोप्रेशन वारा फिल्ड मैं भी होता है अगर आप चाहे तो बनाईए नहीं बनाईए लेकिन अगर आपको याद रहा तो बना लेंगे क्या देकत है सेम ही तो सर्कीट है कुछ करना थोड़ू है बस इतना काम तो ऐसे भी हमको करना ही था तो इतना जो सेम सर्कीट है उसी को यहां पर हम बना देंगे तो इच्छा हो तो आपको बनाएगा नहीं मने तो नहीं बना और एक वहां पर देख सकते हैं यहां पर हमारा तीन जो है तो तीन हमारा स्विच फेलड का जो भी रिजिस्टेन्स है और इसमें गार्ड भस यही काम है तो इतना ही point को हम देखे हैं यहां पर लिखे हैं कि इस सर्किट कंसिस्ट आप two converter इसमें दो converter होता है पहला यह आर्मेचर के तरफ है दूसरा हमारा जो है वह फिल्ड के तरफ है ठीक है इना आर्मेचर बैंडिंग ऑप है एक बार आप एक टोपीक को भी समझ गए जो पूरे टॉपिक के बारे में आप आसानी से लिख सकते हैं बस तो अथरा चेंजिंग करके उसमें तेहां पर कंस्ट्रक्शन को जो पाट आपको दिखा वह आप लिख दीजेगा नेक्स्ट हमारा है इट आल्सो कंसिस्ट आप सेपरेटली एकसाटेट डीसी मोटर एज लोड यहां प यहां पर याद रखने वाली बात है जो कि आगे आगे आपके बरकिंग में भी बताएंगे यह फिरिविलिंग डायोड के अत्यकारण इसका बेफॉरम जो में पढ़ेंगे वह दो बेफॉरम पढ़ेंगे एक तब पढ़ेंगे जब हमारा फ्रिविलिंग डायोड नहीं काम करता है और फ्रिविलिंग डायोड के चलते हैं हां पर इसका दो से होते हैं कम बाए जो κेस होते हैं 66 वेल्ए होता है ईलफा का उसकेस में भी बिलिंग डायर किnd संवे नहीं होता है बस इतना ही इसका केस है उसके अलबा कुछ नहीं है बाकि फिर जैसे हम लोग सिंगल फेज थे हाप अल्ग-अलाई लिए उसमें हमारा जो था एक बार में हम लोग A page के positive pulse को डाले थे फिर case 2 में हम लोग B page के positive pulse को डाले थे case 3 में हम लोग C page के positive pulse को डाले थे supply के positive pulse को उसी तरीके से इसमें भी हम लोग वही काम करेंगे इसमें याद रखना है यहाँ पर हम लोग जो जो एक कलर का लिये हैं वो एक कलर का जो भी थारिस्टर डायोड है वो एक साथ ओपरेट होगा जैसे अगर हम केस फरस्ट में चलते हैं तो केस फरस्ट में हमारा थारिस्टर T1 और D3 जो है वो ऑपरेटिंग कंडिशन में होगा बाकि सब के सब हमारा off condition में होगा उसी तरीके सिधर भी थारिस्टा T1 और D3 हमारा जो होगा operating condition में होगा बाकि सारा का सारा off condition में होगा यहाँ पर सिर पर सिर ध्यान यह देना है कि हमारा current का moment क्या होगा तो current का moment को देखने के लिए यहाँ पर से आप देखेगा ध्यान से दे सोर्स में आ जाएगा फिर से ध्यान से देखिए एस यह हमारा निकलेगा थारिस्टर टीबन में जाएगा टीबस जाता हुए लोड में जाएगा लोड से जाता हुए डायोड डीथरी में जाएगा और उससे फिर बैक टूदा सोर्स आ जाएगा उसी तरीके से अगा इधर की निकला हमारा A से करेंट निकला T1 में जाएगा T1 से जाते वे RF LF में जाएगा उससे जाते वी डायोड D3 में जाएगा और back to the source में हमारा बापस चलाएगा तिये हमारा करेंट का मोमेंट हो गया case first के case में तो यही सारे बात को यहाँ आप अम लोग देखें लिखें हैं तो ध्यान से देखेंगा तापको समझ में आएगा language वही है कुछ करना है नहीं क्या लिखें हैं इभेन positive pulse of a face supply के positive pulse को insert करते हैं armature circuit में is inserted in armature circuit and field circuit armature circuit में भी insert कर रहे हैं और field circuit में भी insert कर रहे हैं ठीक है यहां तो कोई दिकत नहीं है और field circuit देन control switch T1 तब हमारा जो control switch T1 थारिष्टर टीबन जो है दोनों के case में और controlled switch जो हमारा D3 है डायोड D3 था थारिष्टर टीबन और डायोड D3 दोनों में इधर भी और हमारा इधर भी दोनों में मतलब field armature दोनों में यह जो हमारा आता हो फॉरवड 22 बोड में आ जात है इसा समयं हो लोगेट पाल्स को इंसर्ट करते हैं यह इंसर्ट करते हैं इसका दो मतलब रखते हैं वह रखते हैं तब क्या होता थे तब क्या होता है धृटoria invert when नहीं करता है बाकि सारा काम होता है लेकिन फ्रिविलिंग डायोड ऑप्रोइट नहीं करता है और जैसे 60 से ज़्यादा हम लोग देते हैं तब उसके स्वारा फ्रिविलिंग डायोड जो है वह वह अपरेटिंग कंडिशन में आ जाता है वह यह सो इन आर्मेचर सरकीट यह हमारा था केस बन उसी तरीके से हम लोग केस टू और केस थरी को भी यहीं पर समझ लेते हैं लेंग में सब का सब वही रहेगा शिफ डायोड और थारिस्टर का नम्बरिंग चेंज होगा जैसे अगर केस टू में लेते हैं तो केस टू में हमारा थारिस्टर टी टू और डायोड डीवन वर्क करता है चाहे वह आर्मेचर है वहाँ पर हम लोग डीवन को डाल देंगे बाकी कुछ नहीं करना बाकी सारा का सारा सेम रहेगा लेंग्वेज तो क्या है केस टू में अगर हम लोग चलते हैं तो देखिए हमारा थारिस्टर टी टू और डायोड डीवन हमारा बर्किंग कंडिशन में होगा तो करेंट क मोटछका मान कैसे होगा बहुत है यहां हमारा कर्यंट निकला थारिस्टर टीटू में गया यह लोड में गया लोड यह पिर अमरह यह डायोड डीवन very f सब्सक्राइब कोई दिकत नहीं होना चाहिए बी से निकला टीटू में गया लोड में गया लोड जाते हुए हमारा जो है सब्सक्राइब कोई दिकत नहीं दूसरा के लेंगविज में लिखेंगे उसको भी मुलोग देख यह ठीसरा को देखेंगे केस्टु में हमारा आ कि बीफेच का फिटिव पल्स को सप्लाइब करते है तब फिटुटुटू सब्स इंसेटेप फिल्ट सर्कूट थें घुट देन कंट्रॉल स्विच लोड में जाता है धीवर में जाता और स्कंद में चला आता है जो कि आपको से निकलता है यहां से निकलता है यंदे जाता है और उसके है अब सबसे लास्ट की स्वारा होता है केस थड केसफ़र्ण में यहाँ पर हमारा हुंआ यहां पफिर हमारा देखिए कहास निकलेगा तो करेंट हमारा सी से निकला थारिश्टर की ठील में जाएगा लुड में जाएगा लोड सरे करेंट का मूमेंट दोनों में से होता है ज्टर णिकलेगा था यहां यहां लाज जाएगा ओडवाल बैक्टूर्ट स्वोर्स में सब्सक्राइब करेंगा अब इसको अच्छा से दिखाना चाहते हैं के लिए अलग-अलग डाग्राम बना दीजिए जिसे के विजुलाइजेसन तो अगर कॉपी चेक करने वाले जो टीजर है वो जब चेक करें कॉपी तो उनको किलियरली पता चल जाए कि विद्यार्थी का कॉंसेप्ट जो है वो हंड्रेट परसेंट के लिए लेकिन ध्यान रखेगा कि कोस्चन अगर सिक्स मार्क्स में पूछता है और आपका टाइमिंग जो है आपके पास समय जादा है तब उस केस में इतना सारा को अच्छे से एक्स्प्लेयन करना है अलग डाइगराम से क्योंकि मेलनी किया होता है इक्जाम में देते हैं तो उसके समय दिक्कत हमारे साथ यह होता है यह हम लोग समय का ध्यान ना रखते हो अगर बनाने लगते हैं चीज़े को तो कुछ को सन हमारा छूड जाता है क्योंकि टाइम जो is inserted in armature circuit and field circuit then control switch t3 and uncontrolled switch d2 is in forward by small in this case gate pulse is inserted to the thyristor act as a closed switch is case number thyristor jomar i have a gate pulse insert content thyristor numara close switch ki tira kampa so in armature circuit current to start flow from thyristor t3 to the load you have primary current ka movement kaise warata thyristor t3 say load me loads a diode d2 me or back to the source figure में फिर से एक बार देख लिजिए थारिस्टर t3 t3 से मारा load load से मारा डीटू और डीटू से back to the source वाई लिखें लोड डीटू और back to the source उसी तरीके साम फिल्ड में जब देखते हैं तो हमारा करेंट का movement जो आता है वो टी 3 rf elf d2 और back to the source यहां से निकलेगा टी 3 rf elf फिर डीटू और back to the source टी 3 rf elf और डीटू बैक टू दा सोस्ट वस इतना है चीज़ को लिखना है देखिए टी 3 rf elf d2 और back to the source ठीक है अब यहां पर हमारा फ्रीविलिंग डायोड का जो कॉंसेप्ट है फ्रीविलिंग डायोड का जो अप्रेशन है उसको में देख लेते हैं क्या है कि है यहां पर हम लोग जो देख रहे हैं यह हमारा फ्रीविलिंग डायोड बरकिंग कंडिशन में नहीं होगा दूसरा हमारा वता है बेन अलफाइज 90 डिग्री तो अलफाइज मतलब क्या हो कि 60 ड्यादा एकउस एक अक्षु से कम यहां पर हम लोग जो देख रहे हैं यह मारा थीरीफेज सप्लाइज के लिए हम्हारा प्राप्त हुआ है तीन प्रेज का सप्लाइज है हम इंटरनेट से यह फिगर को लिए हैं जिन्होंने यह फिगर को डाला है बहु बेपरम दिख रहा है यहां पर देखिए और हम एडब करते हैं कि यहां पर कर रहा था था पर हमारा चोवार्ट का मुहमेंट होता है वह उसी तरीके से जरा तो आई टी टू इम इस के लिए आई टी ठींडर रहोते है यह क्या फेल्द यह वह Hi मैं तो में यहाँ पर आपड़ में आप लोग देखें कि प्रेशने सही लिए सब सब करेंट का सेम था इसलिए मारा क्या होगा क्या होगा क्या होगा क्या होगा और यह हमारा पुजेटिव होगा तो कोई दिकत नहीं होना चाहिए यह जो रेंज है यहां से यहां तक का जो रेंज है यह हमारा थाइसटर T3 के लिए है यहां से यहां तक का जो मारा आइव वो ही पन को निकालते हैं तो हमारा इड़न के लिए एक यसरी आईटारटी यहां पर हमको जो करेंट दिखे हैं यहां पर हमारा पर घ thoughised by उचाहं बहुत हन्हें जेह 90 हो रहा क्योंकि यहां पर शारे अधसे देलातर हो रहा है 100Twb से कम है यहां पर लिए वो 30 लिए हैं तो वराल हमारा 180 होता है तो हमारा जो होता है वो 120 होता है यहीं पर अगता है जो हमारा बेफ्वाम बना है वो हमारा जो बनता है पहले हमारा 120 डिग्री था अब यहां पर chemical नाइंटी डिग्री तक ही मिलता है nाइन ती डिग्री पूरा है लेकिन पूरा में यह ना बनकर एक सॉट डिस्टेंस में यहां आइन टी डिवे मकीनन के गटा है आईएगा तो हम उमीद करते हैं कि आपको थिरी फेज सेमी कनवर्टर ड्राइब में कहीं पर भी कोई दिकत नहीं हो रहा होगा और आप लोग अच्छे से इस लेक्चर को इंजुआ की होंगे कहीं पर कोई दिकत आपको नहीं हुआ होगा असारे से इसके बारे में अगर